हेलो हाय नमस्ते, केम छो मजामा। मित्रों मैं हूं kunjan chavda और आप सबका स्वागत है इस नई वीडियो में। मित्रों आज की जो रेसिपी है बहुत ही सिंपल और बहुत ही मज़ेदार है, तो चलिए ज़्यादा टाइम ज़ाया ना करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मित्रों आप देख रहे हैं, ये है आज की जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं उसकी सामग्री। सिंपल सी चीज़ें हर एक के घर में उपलब्ध होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कटोरी सूजी लेंगे। सूजी ले ली है हमने और उसके बाद एक कटोरी छोटा बारीक कटा हुआ प्याज लेंगे, छोटे छोटे पीसेस किए हुए हैं। और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना तीखा खाते हो वो हिसाब से मिर्च लेंगे। उसके बाद आलू को बारीक छीन लिया है जिससे पतला हो जाए और ये जल्दी से घुल जाए। उसके बाद हम लेंगे 2 चम्मच जीरा और सोडा। सोडा डालने के बाद खाने का जो सोडा होता है, एक आधी चम्मच सोडा लिया था और आधा चम्मच नमक लेंगे। ये सब हो जाने के बाद एक गिलास छाछ लेंगे जो हम इससे बैटर बनाने वाले हैं। छाछ ले ली है मित्रों हमने। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये आप मिक्स करते रहिए अच्छी तरह से। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए मित्रों, तब इस टाइप का हो जाएगा। और आपको और भी लगे कि थोड़ा ठीक है तो आप पानी भी डाल सकते हैं आपके हिसाब से। फिर अच्छी तरह से हम हिला लेंगे इसको और मिक्स कर लेंगे। मित्रों ये रेसिपी एकदम सिंपल और क्विक बन जाती है और अगर आप एक बार बनाएंगे तो ज़रूर दूसरी बार मज़ा आ जाएगा आपको ये बनाने में और खाने में भी। तो रेडी हो चुका है। इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे जिससे अपनी सूजी है वो थोड़ी फूल जाए। देख रहे हैं आप मित्रों, ये 10 मिनट हो चुकी है और सूजी भी थोड़ी फूल चुकी है और जो हमारा बैटर है वो हो चुका है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। मित्रों ये जो हम रेसिपी बता रहे हैं इसको बहुत से लोग appam कहते हैं, अप्पे कहते हैं, dankhela कहते हैं, gab gota कहते हैं। तो सबसे पहले आप ये जो मोल्ड है उसमें आपके हिसाब से तेल डाल देंगे। अगर आपको फ्राई करना है तो ज़्यादा तेल डालेंगे, अगर आपको कम तेल डालना है तो उसके हिसाब से फिर एक चम्मच के हिसाब से हम पूरे मोल में, जैसे आप देख रहे हैं, एक एक चम्मच के हिसाब से इसको फ्राई करेंगे इस तरह से, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये धीरे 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 सब मोल में हम डाल देंगे बैटर। देख सकते हो मित्रों, ये सब ऑलमोस्ट हो चुका है और ये हो गया है हमारा रेडी पूरा। अब इसको पलटा देंगे। मित्रों ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही बेस्ट वानगी है, घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको कैसे लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो मित्रों ये था आज का वीडियो, और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और एक बात मित्रों, आपके माइंड में भी कोई अच्छी सी रेसिपी है तो मुझे ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में वो आपके नाम के साथ वो रेसिपी बना सकूं। तो ये था आज का वीडियो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, जय माता दी।